नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज से छः महीना पहले हमारा इस YouTube channel का ऊपर हमने एक वीडियो अपलोड किए थे, जहां उस वीडियो में हमने ये बताने का ट्राई किया था कि कैसे हमारा एक पेशेंट जिनका शादी सिर्फ पंद्रह दिन बाद ही होने को थे, जब वो हमारे पास ट्रीटमेंट के लिए आए थे, और उस सिचुएशन में उस पेशेंट का लिंग में तनाव नाम का कोई चीज ही नहीं था, कड़कपन नाम का कोई चीज ही नहीं मौजूद था। और ऐसी कंडीशन में हमने उस पेशेंट का केस को लेकर कैसे हमने ठीक किया, और वो भी पंद्रह दिन के अंदर, ये हमने उस वीडियो में बताया हुआ है। और वही वाली वीडियो को देखकर उससे इंस्पायर्ड होकर हमारे पास आज से एक महीना पहले एक पेशेंट आए थे Online Consultation करने के लिए, कुछ इसी तरह का प्रॉब्लम को लेकर। और इनका शादी एक महीना बाद होने को है और इनका लिंग में कड़कपन ना के बराबर आया करता है। इसी के साथ ना ठीक से मॉर्निंग इरेक्शन आया करता है, ना ही इनका मन का अंदर कोई सेक्स के प्रति कोई विचार है। और ये पेशेंट मेरे पास ट्रीटमेंट से आने से पहले कई जगहों से ट्रीटमेंट लेकर आए हुए हैं। इन्होंने बहुत सारी जगह से Online और Offline Consultation ले चुके हैं, लेकिन कहीं से भी इनको कोई खास परिणाम जो है देखने को नहीं मिले। फिर इन्होंने मेरा ये यूट्यूब वीडियो देखा और यूट्यूब वीडियो को देखने के बाद इनको ऐसा फील हुआ कि कहीं ना कहीं मुझे इनसे एक बार बात जरूर करना चाहिए। फिर उसके बाद इन्होंने मुझसे कंसल्ट किया और कंसल्ट करने के बाद मैंने इनका एक पूरा थॉरोली केस टेकिंग किया और केस टेकिंग के बाद मैंने इनका जो कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट का चयन किया वो था कैप्सिकम। कैप्सिकम को मैंने जीरो बाई टेन से स्टार्ट किया था इस केस में, और उसी के साथ मैंने इनको योहिम्बिनम प्रेस्क्राइब किया, योहिम्बिनम इन टिंचर सुबह दोपहर शाम हमने इनको लेने के लिए कहा योहिम्बिनम को। और उसी के साथ इनको मैंने मेरा खुद का बनाया हुआ जो टैबलेट है ये भी मैंने उनको रिकमेंड किया। इनफैक्ट पेशेंट का खुद का कहना था कि वो टैबलेट मुझे जरूर दीजिएगा, और वो मैं इसलिए किया क्योंकि इनको जल्द से जल्द ठीक करना है, एक महीने के भीतर ठीक करना है, क्योंकि मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन था ही नहीं। और मेरा जो खुद का बनाया हुआ मेडिसिन है वो कितना बेहतरीन तरीके से काम करती है, वो जिन लोगों ने इस्तेमाल किया है वही लोग बोल पाएंगे। और इस मेडिसिन का पेशेंट फीडबैक भरा पड़ा हुआ है हमारे इस चैनल के ऊपर, आप उसे भी देख सकते हैं। तो सिर्फ यही तीन मेडिसिन से, कैप्सिकम, योहिम्बिनम और जो मेरा खुद का बना हुआ टैबलेट है वो, इन तीनों ही मेडिसिन से पेशेंट का प्रॉब्लम एक महीने के अंदर जड़ से समाप्त हो गया। एक महीने क्या पंद्रह दिन का अंदर ही जो है उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका था। मैं पेशेंट का फीडबैक का स्क्रीनशॉट लगा दिया हूँ, आप देख लीजिए, आप पढ़ लीजिए कि पेशेंट ने क्या लिखा है मुझे प्रॉब्लम ठीक होने के बाद। और इन तीनों मेडिसिन में से जो सबसे ज्यादा कारीगर मेडिसिन थी वो मेरे अकॉर्डिंग कैप्सिकम है, because capsicum was the main drug, capsicum was the constitutional drug. Constitutional दवा ही होती है जो आपका प्रॉब्लम का जड़ को साफ करती है, जड़ पर जाके हिट करता है। मेरा खुद का बनाया हुआ जो मेडिसिन है या फिर योहिम्बिनम, डामियाना, नुफुलुटिया, ये जो मेडिसिन होती है टिंचर में, इसमें इतना ताकत नहीं होता कि वो प्रॉब्लम का जड़ को जाके साफ करे, जड़ पर जाके हिट करे। बट हैविंग सेड that, हमारा जो खुद का बना हुआ मेडिसिन है उससे एक इनिशियल बूस्ट इस पेशेंट को जरूर मिला है। But according to me, according to homeopathy, हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल ड्रग को सबसे ज़्यादा अहमियत देते हैं। वो जो है होम्योपैथी में ब्रह्मास्त्र हम लोग उसको कहते हैं। और इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार ये बोलता हूँ कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट खुद से बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि होम्योपैथी की materia medica में इतनी सारी मेडिसिन available है एक ही प्रॉब्लम के लिए, आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि आपको कौन सा मेडिसिन का चयन करना चाहिए। तो हमेशा ये ट्राई करें कि किसी एक अच्छी क्लासिकल MD homeopath के पास जाकर ही अपना ट्रीटमेंट उनसे करवाए, क्योंकि यहाँ वहाँ का मेडिसिन खाने से आपका प्रॉब्लम तो सॉल्व होगा नहीं, बल्कि आपका केस जो है स्पॉइल हो सकता है। क्योंकि आप जब यहाँ वहाँ का मेडिसिन खाते हुए रहते हैं, सब कुछ जब ट्राई करते हुए रहते हैं, तो फिर आपका अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पूरी तरह खराब हो जाता है, वो पूरी तरह बिगड़ जाता है। और फिर उसके बाद जब आपको डॉक्टर के पास जाते हो अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए, और तब वो डॉक्टर अगर आपका केस टेकिंग करके अगर आपको सही मेडिसिन भी प्रेस्क्राइब करता है, तो वो सही मेडिसिन आपका अंदर काम नहीं करता है, क्योंकि आपने यहाँ वहाँ के इतना सारे मेडिसिन खा लिया है और खाकर अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पूरी तरह बिगाड़ लिया है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार कहता हूँ कि होम्योपैथिक मेडिसिन से सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल ना करें। जो लोग सेल्फ मेडिकेशन नहीं करते हैं, जिनको प्रॉब्लम दिखता है और वो सीधे डॉक्टर के पास जो लोग आते हैं, उनका प्रॉब्लम जल्दी ठीक होता है एज कंपेयर टू जो लोग जो है सेल्फ मेडिकेशन करके एक्सपेरिमेंट करके जो लोग आते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी, और अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिए, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। So thank you very much and have a good day.